दोस्तों Mini Blog सेटअप करके कोई भी अर्निंग कर सकता है Monthly पचास हजार से एक लाख तक का, लेकिन कैसे? ये Mini Blog है क्या, Mini Blog कैसे बनाएंगे, ये सारा सवाल आप लोगों का होगा, जो कि प्रैक्टिकली इस वीडियो में मैं क्लियर करूंगा। भाई Mini Blog है क्या, उसके लिए रिक्वायरमेंट क्या है, कैसे बनाना है और उससे इनकम कैसे करना है, उस पर ट्रैफिक कैसे लाना है, हर एक चीज़ आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, वो भी प्रैक्टिकली, ठीक है। सो मैं क्या करूंगा, आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा और इस वीडियो में हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे आगे आपको डिटेल में पॉइंट आउट मिल जाएगा, तब आप बेहतर तरीके से समझ जाओगे। अभी दोस्तों मैं स्क्रीन पे आ चुका हूँ, सिंपली अभी मैं आपको दिखाऊंगा मेरा एक प्रूफ, then उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। देखो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको अभी दिखा देता हूँ हमारा रोड मैप। यहाँ पे देखो Mini Blog, हम आज इस वीडियो में यही डिस्कस करने वाले हैं Mini Blog क्या है, Mini Blog का बेनिफिट क्या है और Mini Blog के लिए रिक्वायरमेंट्स क्या है और कैसे Mini Blog क्रिएट करना है और Mini Blog के लिए कंटेंट कैसे क्रिएट करना है, और उसके बाद हम बात करेंगे Mini Blog पे ट्रैफिक कैसे लाना है और Mini Blog को मोनेटाइज करके पैसा कैसे कमाना है। ये सारे टॉपिक पे आज हम डिस्कस करेंगे और डिटेल में बात करेंगे। और Mini Blog बनाने से पहले उसके लिए आपको थोड़ा मोटिवेशन भी चाहिए, वो सिर्फ आता है भाई कमाई से, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ एक चीज़, देखो भाई यहाँ पे मैंने अपना वेबसाइट ओपन कर रखा है, ये है टूल्स एंड कूपन कोड, ठीक है, एक पोस्ट है मेरा और ये सिंगल पोस्ट, ठीक है, ये सिंगल पोस्ट से मैं अर्न कर कितना अर्न किया हूँ मैं आपको दिखाता हूँ। अगर ऐसे ऐसे करके आप Mini Blog सेटअप कर लोगे तो आप भी बहुत अच्छा खासा कमाओगे। और इसका पूरा केस स्टडी मैंने ऑलरेडी ये वाले वीडियो में एक्सप्लेन भी किया है। आप लोगों ने अगर ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले इसको देख लीजिएगा, आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई स्मार्ट blogging भी अभी आप कर सकते हो और Mini Blog सेटअप करके अच्छा खासा कमाई भी कर सकते हो। सो इसको मिस मत करना, अगर नहीं देखे तो देख लेना। वीडियो का लिंक आई बटन पे एंड डिस्क्रिप्शन पे भी दिया गया है, सो इसको मिस मत करना। लेकिन आप देखो दोस्तों ये वाला वो पोस्ट है और इसका अर्निंग हम कहाँ देखेंगे भाई, यहाँ पे साफ सी बात है affiliate लिंक प्रमोट किया गया है, ठीक है। और ऐसा नहीं कि भाई हम कुछ भी प्रमोट कर देंगे, ऑनेस्टली जो हम यूज़ करते हैं, जो हमें सही रिजल्ट देता है उसके बारे में ही हम प्रमोशन करेंगे, उसके बारे में ही हम बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप अगर देखोगे, मैं आप अफिलिएट पे आ जाता हूँ, यहाँ पे देखो टूल्स जैन पे मैं आ चुका हूँ और ये कंपनी बहुत अच्छा है, मैं, आ, पर्सनली मैं यूज़ करता हूँ बहुत टाइम से। तो यहाँ पे देखो भाई ये जो टोटल रेवेन्यू यहाँ पे कितना बना है भाई, टोटल क्लिक मेरे को अभी तक मिला है यहाँ पे 289 क्लिक्स, ठीक है। और उसमें मेरे को कितना रेवेन्यू बना है भाई देख सकते हो आप, देखो टोटल 18,000 का रेवेन्यू बना है। एक आर्टिकल लिख के एक प्लेटफॉर्म से मैंने इतना अर्न किया। हालांकि ये अमाउंट आपको बड़ा नहीं लगेगा इनिशियली, ठीक है, क्योंकि भाई एक एक पोस्ट का है, इसको मैंने स्ट्रक्चर वे में नहीं बनाया है। लेकिन अगर आप लोग सही डायरेक्शन में काम कर लोगे तो बहुत बड़ा अमाउंट कमा सकते हो। लेकिन कैसे, और वो सारा चीज़ आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आएंगे what is Mini Blog पे। देखो भाई Mini Blog क्या है और Mini Blog का जो डेफिनेशन है आप इसको मान सकते हो एक छोटा सा ब्लॉग इन टर्म्स ऑफ एक सिंगल कीवर्ड बेस पे हम इसको सेटअप करेंगे और इसको हम कहेंगे mini blog single keyword basis पे। जैसे कि देखो भाई टूल्स जेन कूपन कोड, इसी कीवर्ड के बेसिस पे हम लोग मान लो एक ब्लॉग सेटअप करेंगे। मैं आपको एग्जाम्पल के साथ आपको दिखाऊंगा भाई करके कि कैसे ब्लॉग सेटअप करना है, कैसे कीवर्ड्स पिक करना है इसमें, ठीक है दोस्तों। तो देखो आपको समझ में आ गया, एक कीवर्ड के ऊपर डिपेंड करके हम लोग क्या करेंगे, Mini Blog सेटअप करेंगे। लेकिन जो माइक्रोनिच होता था, आप इसको इन टर्म्स ऑफ माइक्रोनिच भी बोल सकते हो, लेकिन माइक्रोनिच पे किसी किसी टॉपिक पे हम लोग एक कीवर्ड पे काम कर रहे थे, जब मोस्टली एपीके पे, ठीक है। आप एपीके साइट्स को भी as a mini blog consider कर सकते हो, लेकिन एक्चुअल में माइक्रोनिच पे 30, 40, 50 तक आर्टिकल भी लिखा जाता है, समझ में आया। लेकिन ये जो Mini Blog है, आप इसको क्यों बनाओगे, इसका बेनिफिट क्या है? सबसे पहले इसको समझो, बेनिफिट आप समझ जाओगे। मैंने आपको अर्निंग प्रूफ दिखा दिया भाई, सिंगल पोस्ट लिखा उससे इतना कमाया, तो इसका बेनिफिट आप समझो। सबसे पहले भाई less work up to ten blog post, सिर्फ और सिर्फ 10 आर्टिकल आपको डालना है, इससे ज़्यादा नहीं। Mini Blog पे आप काम करोगे तो सिर्फ और सिर्फ 10 आर्टिकल पे आपका काम खत्म हो जाएगा। और स्टेबल रेवेन्यू सोर्स कैसे भाई, स्टेबल कैसे है, रीज़न बताता हूँ आपको। No depend, sorry not depend on AdSense, कि आपको इस पे adsense पे डिपेंड नहीं होना है, पहला रीज़न। और दूसरा रीज़न है डिपेंड नहीं होना है ऑर्गेनिक ट्रैफिक पे भी, आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक पे भी डिपेंड होने के लिए ज़रूरत नहीं है। सो, इसीलिए यहाँ पे स्टेबल रेवेन्यू सोर्स आपका बनेगा। और एक बार अगर आपने Mini Blog को सेटअप कर दिया तो आपको लॉन्ग टाइम बेनिफिट मिलेगा। लॉन्ग टाइम मतलब कि आप समझो आपने एक बार सेटअप कर लिया, आपको बार बार उसको चेंज नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ छोटा बड़ा, मतलब छोटा छोटा, जैसे कि कुछ टाइटल में कुछ डेट मॉडिफाई कर दिया, वो भी आप अगर एसईओ करना चाहो ना, वो भी मैं आपको समझा दूंगा रैंक मैथ में कैसे हम ऑटो डेट चेंजर भी डाल सकते हैं, समझ में आ गया। तो ये लॉन्ग टाइम के लिए आपको बेनिफिट देगा, जस्ट आपको डोमेन होस्टिंग को रिन्यू करना है, या फिर अगर आपने लॉन्ग टाइम के लिए बाय भी कर लिया तो आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद नो डीएमसीए इशू, भाई आप सबको पता है जब आप माइक्रोनिच बनाते हो, एपीके साइट बनाते हो, कितने ज़्यादा डीएमसीए आता है भाई, हमें ढूंढना पड़ता है डीएमसीए इग्नोर होस्टिंग, लेकिन इतने झमेले में फंसना नहीं है। Mini Blog के कंसेप्ट में आपको डीएमसीए नहीं आएगा, क्योंकि कंपनी आपसे बेनिफिट ले रहा है, आपको वो कभी भी डीएमसीए नहीं देगा। कंपनी टेक डाउन आपको कभी भी नहीं करेगा, क्योंकि कंपनी ही चाहेगा कि आप क्या कर रहे हो, कंपनी को ही प्रमोट कर रहे हो, कंपनी का प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो, तो कंपनी आपको कभी भी यहाँ पे डीएमसीए वगैरह नहीं देगा। सो ये क्लियर है। तो ये ओवरऑल बेनिफिट्स है, और कंसिस्टेंटली आप अर्निंग भी करोगे।
हम लोग जो ब्लॉग बना रहे हैं, हमारा मेन मोटिव है भाई ब्लॉग से पैसा कमाना सबका। जब एक बिगिनर ब्लॉगर स्टार्ट करता है तो उसका सोच रहता है कि भाई मैं सीखूं, लेकिन जब थोड़ा वो इंटरमीडिएट पे पहुंच जाता है, थोड़ा प्रो लेवल पे पहुंच जाता है, एट द एंड सबका जो गोल होता है, अल्टीमेट गोल blogging से हम पैसा कमाना चाहते हैं और ये होना चाहिए, तभी तो आप टाइम दोगे, तभी तो आप करोगे पैसा कमाने के लिए, ठीक है। तो अब हम क्या करें, देखो इसको गलत वे में मत लेना, पैसा कमाने के लिए करोगे लेकिन इनिशियल डेज पे पैसे के भाई अभी मेरे को पैसा चाहिए, कल चाहिए, आज शुरू किया कल चाहिए, तो नहीं होगा। टाइम देके सीखना पड़ेगा, देन आपको कमाई होगा भाई हंड्रेड परसेंट। उसके बाद देखो हमारे पास रिक्वायरमेंट क्या क्या है, मतलब कि Mini Blog को सेटअप करने के लिए हमें क्या क्या ज़रूरत है। रिक्वायरमेंट फॉर Mini Blog, तो यहाँ पे तीन पॉइंट मैं इंक्लूड करता हूँ। सो देखो आ, एक प्रॉफिटेबल Mini Blog कीवर्ड, आप कोई भी कीवर्ड उठा लोगे और वो हो जाएगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। आपको प्रॉफिटेबल लेना पड़ेगा और ये कैसे लेना है मैं आपको आगे समझाऊंगा, ठीक है। और आपको चाहिए domain and hosting and unique blog setup, ये तीन चीज़ का आपको ज़रूरत है, ठीक है। तो उसके बाद आप देखोगे how to create mini blog. Simple दोस्तों, यहाँ पे आपको है we can use WordPress for mini blog, also you can use custom coding site. ये आप देखो एक Mini Blog ही है, आप कोडिंग वेबसाइट भी ले सकते हो, आ, लेकिन बेस्ट होगा वर्डप्रेस जो कि हम आज यूज़ करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको भी सिखाऊंगा कि Mini Blog के लिए कीवर्ड कैसे फाइंड करना होगा, ठीक है। तो यही सबसे पहले समझते हैं, देन हम चलेंगे उसके बेसिस पे डोमेन लेने के लिए। डोमेन लेने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्लॉग सेटअप करेंगे, ठीक है। और देन उसके लिए कंटेंट ढूंढेंगे कि किस तरह से हमें आर्टिकल डालना है, कैसे हमें इसको ऑप्टिमाइज वे में डिलीवर करना है ताकि क्विकली रैंक हो जाए और हमें वहाँ से रेवेन्यू बने, ठीक है। तो अभी चलिए हम Mini Blog के लिए कीवर्ड रिसर्च करते हैं। अभी दोस्तों हम लोग प्रॉफिटेबल कीवर्ड फाइंड करेंगे एक Mini Blog सेटअप करने के लिए, लेकिन इसका कुछ स्ट्रैटेजी भी हमें समझना पड़ेगा। कैसे? सबसे पहले चलिए देखिए मैं आपको बताता हूँ। मेनली हम जब एक Mini Blog बनाएंगे, मेनली हम फोकस कर सकते हैं कूपन कोड पे, या फिर अगर आप चाहो तो आप कोई प्रोडक्ट, अफिलिएट मार्केटिंग के लिए कोई प्रोडक्ट चूज कर सकते हो। लेकिन कोई भी प्रोडक्ट हो, सबका कूपन कोड सर्च होता है। इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, कूपन कोड यूज़ करेंगे। कूपन कोड को डाल के हम देखेंगे लेटेस्ट कूपन कोड किस पे हम ब्लॉग बना सकते हैं। सो मैं यहाँ पे ऑलरेडी गूगल ट्रेंड पे आ चुका हूँ। गूगल ट्रेंड हम लोग यहाँ पे क्यों यूज़ करेंगे, क्योंकि भाई हमें लेटेस्ट टॉपिक चाहिए।
जैसे कि मान लो आ, कोई ऐसा टॉपिक जो अभी अभी कोई ऐसा ब्रांड कोई ऐसा प्रोडक्ट जो कि अभी अभी आया है और उसके ऊपर रैंक करने के लिए हमें इजी हो जाएगा। अगर हम ओल्ड प्रोडक्ट ओल्ड ब्रांड पे काम करेंगे रैंक तो कर सकते हैं भाई, रैंकिंग के लिए बहुत सारे मतलब मेथड को अप्लाई करना पड़ेगा, proper optimise website, high quality backlinks create करना पड़ेगा, बहुत कुछ करने के बाद देन हम रैंक कर पाएंगे। इसीलिए हम लोग यहाँ पे सीधे चले आते हैं गूगल ट्रेंड पे, ताकि हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अच्छे से लेटेस्ट कीवर्ड को निकाल पाएंगे। दोस्तों मेरा जो इंटरफेस है ना गूगल ट्रेंड का, कुछ डिफरेंट आपको दिखेगा, क्योंकि मैं एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ हूँ और आप लोगों को अगर गाइड चाहिए इसको कैसे ऑप्टिमाइज वे में इस्तेमाल करें तो डेफिनेटली कमेंट करिएगा। गूगल ट्रेंड का ऑलरेडी मैंने एक फुल कोर्स जैसा बनाया था, आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, लेकिन जैसे कि ये मैं एक्सटेंशन यूज़ कर रहा हूँ, इसके मदद से भी हमें बहुत अच्छे तरीके से नया कीवर्ड्स मिल सकता है। अगर आप इसके ऊपर गाइड चाहते हो कमेंट करना, ठीक है। तो अभी हमें क्या करेंगे, देखो मैंने कूपन कोड डाल रखा है और एक, एक काम करता हूँ, मैं कूपन कोड को यहाँ से कॉपी करता हूँ, स्टार्ट से बताता हूँ। मान लो आप आ जाओगे गूगल ट्रेंड पे और ट्रेंड पे आने के बाद आपको चले आना है एक्सप्लोर पे, ठीक है। यहाँ पे देखो आपको मिलेगा ऑप्शन, अच्छा मैं इसको एक बार ऑफ कर देता हूँ, ऑफ कर दिया। आ, देखो गूगल ट्रेंड आ चुका है। यहाँ पे आपको अगेन मैं रिफ्रेश करता हूँ, ऑफ करके रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है। गूगल ट्रेंड पे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको बटन मिलेगा एक्सप्लोर, या फिर मेनू के अंदर आपको मिलेगा एक्सप्लोर। तो सिंपली इस पर आप क्या करो, डाल दो वो कोड को, ठीक है। आप अब एंटर दबाओ। एंटर दबाने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा वर्ल्ड वाइड, देन दिखेगा फास्ट फाइव ईयर्स और ऑल कैटेगरी। इसको ऑल कैटेगरी रहने दो, वेब सर्च रहने दो, लेकिन मेक श्योर ये जो वर्ल्ड वाइड लिखा है इसको आप अपने हिसाब से चूज करो। मेक श्योर आप इंडिया में मेनली हम टारगेट करेंगे, सो इंडिया। और कुछ लोग अगर आप International Blogging करना चाहते हो, जैसे कि यूएस को टारगेट करना चाहते हो, कोई दूसरा फॉरेन कंट्री को आप टारगेट करना चाहते हो, उसके हिसाब से आप सिलेक्ट कर सकते हो। अब देखो भाई, हमें पास्ट फाइव ईयर का डेटा नहीं चाहिए, हमें मैक्सिमम जैसे कि हम लास्ट थर्टी डेज़ का ले सकते हैं, लास्ट नाइन्टी डेज़ का ले सकते हैं, इससे ऊपर हम नहीं जाएंगे। देखो ये क्राइटेरिया क्यों है, अगर हम लास्ट ट्वेल्व मंथ का जाते हैं तो ये ओल्ड डेटा है, मतलब कि बारह महीने पहले का जो प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है, अगर हम अभी उस पर काम करेंगे, ऑलरेडी कुछ लोग उस पर काम कर रहे होंगे, सो हमें हमारे लिए कंपटीशन ज़्यादा हो जाएगा। सो बेहतर होगा हम लास्ट थर्टी डेज सेलेक्ट कर ले। लास्ट थर्टी डेज के अंदर हम देखेंगे कि भाई क्या क्या कूपन कोड यहाँ पे सर्च हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो भाई आपको मिलेगा, देखो खादी ऑर्गेनिक कूपन कोड। जैसे कि आप सबको पता है खादी ऑर्गेनिक शायद हमारे यहाँ पे जो राम जी का प्रसाद डिस्ट्रीब्यूट करने का ऐसा कुछ था सिस्टम, मैंने अच्छे से मेरे को पता नहीं, लेकिन उसके बारे में भी लोग सर्च कर रहे थे कूपन कोड, ठीक है। येस मैडम कूपन कोड, इस तरह से आप ढेर सारे देखोगे कूपन कोड के बारे में सर्च हो रहा है कीवर्ड से, ठीक है। आप खुद देखो, मैं आपको क्या ही बताऊं, आप खुद देखो कितने सारे कूपन कोड सर्च होते हैं।
लेकिन आप इन सब में तो काम नहीं कर पाओगे, इसीलिए यहाँ पे फिर भी बहुत मिनिमम डेटा है। मैं अपना वो टूल को एनेबल करता हूँ, ग्लिम्पस को, ठीक है। अब मैं एनेबल कर दिया, थोड़ा टाइम लगेगा आपको नया डेटा देखने के लिए, थोड़ा टाइम वेट कर जाओ मेरे भाई। यहाँ पे देखो अभी <clears throat> अभी आपको ढेर सारे कूपन कोड दिखेगा भाई। यहाँ पे देखो ऑल 480 कूपन कोड्स दिख रहा है, समझ पा रहे हो ना। तो हमें यहाँ पे ढेर सारे कूपन कोड मिल जाएगा। तो हम देख देख के एक एक को देखेंगे जो हमें आ, सही लगेगा, ठीक है, हम इसको थोड़ा देखेंगे। आप जब देखोगे तो आपको बहुत सारे ब्रांड्स जाने पहचाने लगेंगे। जैसे कि मान लो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ एक चीज़, यहाँ पे भी आपको डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी का मिलेगा। आप लोग चाहो तो यहाँ पे और एक चीज़ फिल्टर लगा सकते हो भाई, कैटेगरीज में हेल्थ, फाइनेंस, फिटनेस। मान लो मेरे को होस्टिंग, वेब, वेब आप, ऑनलाइन टूल्स, इसको डालते हैं। इसके अंदर क्या क्या कीवर्ड सर्च हो रहा है वो देखते हैं, ठीक है। अब देखो इसके अंदर आपको ये सब दिख रहा है वेब के अंदर, ठीक है। तो और देखो कूपन कोड गोडैडी रिन्यूअल, ठीक है, coupon code Hostinger, coupon code Lenskart. देखो हमारा जो रिलेटेड है यहाँ पे ये मिल गया। देखो कूपन कोड होस्टिंगर हमें मिल रहा है, लेकिन इसका आ, देखो सीधे यहाँ पे इसको भी एक बार ओपन करते हैं, कूपन कोड होस्टिंगर, इसका रिलेटेड कुछ मिलेगा कि नहीं वो भी देख लेते हैं। इसको लास्ट थर्टी डेज डालते हैं, मैं भी इसका रिलेटेड कुछ मिल जाए। लास्ट थर्टी डेज मैंने डाल दिया। हमने क्या यहाँ पे क्या किया, होस्टिंगर। हमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि हमें कौन सा कैटेगरी में एक्सपर्टीज़ है। मेरे को blogging पे है, सो मैंने चूज किया होस्टिंग के ऊपर, टूल्स के ऊपर मैं चूज करूंगा। लेकिन अगर आपका जो भी फील्ड है, अगर उस पर आपका एक्सपर्टीज़ है तो उसके अकॉर्डिंग आप कूपन कोड सर्च करो कैटेगरी सिलेक्ट करके, ठीक है। यहाँ पे फिर भी हमने कूपन कोड होस्टिंगर सर्च कर दिया, तो यहाँ पे देखो रिलेटेड जस्ट दो तीन ही आ रहा है, या फिर होस्टिंग ऐसे कुछ करते हैं, आ, जैसे कि hosting coupon codes, hosting coupon codes करते हैं, क्योंकि भाई होस्टिंग एक कंपनी नहीं बेचता है, मल्टीपल कंपनी बेचते हैं। सो हमें देखेंगे कि कौन से कंपनी का नाम बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे आ रहा है। ये मैं क्यों कर रहा हूँ आप थोड़ा आ, समझोगे अभी। लास्ट थर्टी डेज़ का होस्टिंग कूपन कोड में देखते हैं क्या क्या यहाँ पे सर्च हो रहा है। मैं भी कुछ नया कीवर्ड मिल जाए हमें, क्योंकि सारा कीवर्ड तो हमें आ, पता नहीं होगा। देखो यहाँ पे आ गया Hostinger coupon code, HostGator A two Namecheap, Hostinger web hosting, Big Rock, Hostinger cloud, Hostinger premium web hosting, Zap hosting, Big Rock reseller, WordPress, GoDaddy, Hostinger, Big Rock, ऐसे करके आपको और भी कुछ कीवर्ड मिलेंगे, ठीक है। Best hosting coupon code, होस्टिंग अच्छा तो ज़्यादा कुछ नहीं मिले हमें, थोड़ा बहुत यहाँ पे मिला। लेकिन देखो यहीं पे हमें क्या करना पड़ेगा, यहीं पे आप लोगों को और थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। यहाँ पे आप जा सकते हो, आ, सिंपल आपको मान लो होस्टिंग, होस्टिंग के ऊपर बनाना है तो आप लोग चले जाना होस्टिंग कूपन कोड सर्च कर लेना यूट्यूब पे, और आप उनमें से देखो मैं यहाँ पे यूट्यूब पे नहीं जा रहा हूँ, लेकिन आप लोग यही करना, जो भी कूपन कोड आपको जिसके ऊपर आप काम करना चाहते हो उसका कूपन कोड सर्च करना, सीधे होस्टिंग कूपन कोड यूट्यूब में सर्च कर लेना और आपको देखना है नए ब्रांड्स, ओल्ड ब्रांड को फोकस नहीं करना है। जैसे कि आप देखो गोडैडी, होस्टिंगर और बिग रॉक, ये जितने भी सारे हैं ये ओल्ड है। अगर आप इनमें काम करोगे तो ऑलरेडी बहुत सारे लोग मतलब इस पर काम कर रहे होंगे, सो आपके लिए कोई स्कोप नहीं होगा। सो मैं इसीलिए कहूँगा ये सबको आप इग्नोर करना, बस अगर आपको कुछ नया नाम मिल गया तो उस पर थोड़ा रिसर्च करना, अगर नहीं मिला आप सीधे जाओ यूट्यूब पे, यूट्यूब के अंदर आप डालो और देखो यूट्यूबर्स, ठीक है, कौन सा नया कंपनी को प्रमोट कर रहे हैं नया, अगर वही होस्टिंगर होगा उसको इग्नोर मारो, जो भी नया आया होगा उस पर काम करो, ठीक है। इसी हिसाब से मान लो मैं यहाँ पे सीधे सीधे डालता हूँ भाई tools gen, tools gen, tools gen coupon code मैंने यहाँ पे डाल दिया। देखते हैं ये कीवर्ड का वॉल्यूम बहुत ही कम होगा, बहुत ही कम, लेकिन मैं इसी पे काम करूंगा। क्यों, इसका रीज़न भी है। देखो यहाँ पे आपको दिखेगा इंटरेस्ट ओवर टाइम, कुछ नहीं है भाई, यहाँ पे बिल्कुल जीरो है। और आपको ना भाई यहाँ पे ऐसे कीवर्ड्स मिलेंगे ही नहीं जिनमें आप ट्रैफिक ले सकते हो। और ये कीवर्ड का वॉल्यूम यहाँ पे भी जीरो दिखा रहा है। मैं भी कोई Semrush वगैरह टूल थोड़ा बहुत दिखा दे, लेकिन आ, देखो लास्ट थर्टी डेज में यहाँ पे ये भी बता रहा है कि सर्च है ही नहीं, जबकि इस पे भी सर्च है गूगल पे। तो कोई टूल और कोई अगर आप देखोगे गूगल ट्रेंड बता रहा है कि सर्च नहीं है, तो इसका मतलब आप ऐसा बिल्कुल ना समझना कि सर्च बिल्कुल नहीं है। इस कीवर्ड पे सर्च है और आपको सामने मैंने दिखाया है, इसका अर्निंग भी मैंने आपको रिवील किया है पहले, यही कीवर्ड के बेसिस पे मेरे को अर्निंग हुआ है। क्लियर है ना, ये वाला वो पोस्ट है, ठीक है, तो क्लियर है। हम इसको फोकस करके ब्लॉग बनाने वाले हैं। और देखो मान लो हमें कीवर्ड मिल गया, इस तरह से आपको रिसर्च करना है एक नया कीवर्ड पे काम करने के लिए, ठीक है, नया कीवर्ड। देन आप क्या करो, वो कीवर्ड को लेके उसके बाद मैं गेस्ट विंडो पे चले जाता हूँ या फिर इनकॉग्निटो पे चले जाता हूँ और यहाँ पे डालता हूँ वही कीवर्ड, ठीक है। और अब देखो टूल्स जेन कूपन कोड मैंने डाला, आप देखो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मेरे को एक ब्लॉग मिला और देखो रिजल्ट देखो बहुत कम है। अगर आप इसको डबल कोड डाल दो, ठीक है, आपको फिल्टर होके और दिख जाएगा भाई 9000 का रिजल्ट है, ठीक है। अगर आप इसको और थोड़ा कर दो, ऑल इन टाइटल एंटर, आप देखो only ten result, only ten result आप खुद देखो और रिजल्ट है ही नहीं।
समझ गए आप लोग भाई? तो इस तरह से आपको थोड़ा देखना पड़ेगा कि टाइटल में किसने डाल रखा है। जो लोग टाइटल में डालते हैं मोस्टली वही लोग टारगेट करते हैं। तो यहाँ पे जस्ट टेन रिजल्ट है, जस्ट टेन रिजल्ट इस कीवर्ड पे है। तो अगर हम लोग इसको टारगेट करके अपना ब्लॉग सेटअप करते हैं तो हमें रिजल्ट मिलेगा, जरूर मिलेगा। अब तय है ऐसे आपको लो कंपटीशन वाले कीवर्ड निकालना है। अगर आप हाई कंपिटिटिव पे जाओगे तो आपको रिजल्ट बहुत कम देखने को मिलेगा। और भले ही आप एक मल्टी नीच या फिर ब्रॉड ऑडियंस को टारगेट कर लो, जब तक आपके पास ट्रैफिक नहीं है तब तक आप कुछ नहीं कमा पाओगे। और अगर आप इस तरह से टारगेट करोगे तो आप पहले दिन से भी रैंक करके थोड़ा बहुत ट्रैफिक गेन कर पाओगे, अगर आप बहुत नैरो ऑडियंस को टारगेट करोगे। और इस पे आप adsense लगाओगे तो कोई बेनिफिट नहीं होने वाला, क्योंकि भाई इस पे इतने व्यूज़ पे कुछ अर्निंग नहीं होगा। लेकिन इसमें आप करोगे अफिलिएट मार्केटिंग, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, मैंने आपको बता दिया भाई इस तरह से आपको कीवर्ड पिक करना है जिसपे बहुत लो कंपटीशन होगा। लेकिन मेक श्योर, अभी कहोगे भाई टूल्स एंड कूपन कोड तो लोग सर्च कर रहे हैं, हम लोग इस पे ब्लॉग बना देंगे, लेकिन इसका अफिलिएट प्रोग्राम भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप ऐसे कोई ब्रांड को पकड़ लिए हो, डोमेन ले लिया, होस्टिंग ले लिया उसके लिए, लेकिन उसका कोई अफिलिएट लिंक ही नहीं है, अफिलिएट प्रोग्राम ही नहीं है, तो आप क्या करोगे उस टाइम? कोई फायदा नहीं। इसलिए आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा क्या टूल्स जेन, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे सर्च करूंगा टूल्स जेन सिंपल, देखो यहाँ पे मैं सर्च करूंगा टूल्स जेन, सर्च किया, देखो यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ टूल्स जेन को, तो इस तरह से ओपन हो गया टूल्स जेन, और स्क्रॉल करता हूँ। यहाँ पे कुछ खास डेटा अभी तक नहीं मिला मेरे को। लॉगिन एंड साइन अप, ठीक है। अच्छा, लॉगिन करने के बाद यहाँ पे इस ये बताता है क्या इसका अफिलिएट सिस्टम के बारे में। लॉगिन नहीं करोगे तो आपको नहीं दिखेगा। सबसे पहले आपको लॉगिन करके इसका अफिलिएट सिस्टम देखना पड़ेगा। और अगर कुछ भी डाउट रहा अफिलिएट के बारे में तो सबसे पहले आपके पास चार्ट ऑप्शन है भाई, आप चार्ट बटन दबा के कंपनी से साथ बात कर सकते हो। हर एक कंपनी का कस्टमर सपोर्ट रहता है, उनसे बात करो और अच्छे से समझो उनका सिस्टम क्या है, अफिलिएट प्रोग्राम है कि नहीं। अगर अफिलिएट प्रोग्राम है तब जाके वो प्लेटफॉर्म पे आप काम करो और ऐसे में आपको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है, क्लियर है। और, और एक चीज़ है, अभी हमने फाइंड यहाँ पे कर लिया प्रॉपर तरीके से कीवर्ड। इस तरह से आपको कीवर्ड पिक करना है जो कि मैंने आपको बताया। मेक श्योर उसको ध्यान दे, क्योंकि यही मेथड मैं यूज़ करता हूँ, मेरे को रिजल्ट मिलता है। सो मैं आपको ये मेथड बता रहा हूँ, सो काइंडली इसको फॉलो करें, आपको रिजल्ट दिखेगा। और रिजल्ट देखने के बाद मेरे को आप मैसेज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। और नहीं भी हुआ ना तो फिर भी मेरे को मैसेज करना, मैं देखूंगा आप कहाँ गलती कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो भाई, हमने यहाँ तक पहुँच गए कि भाई हमारा कीवर्ड डिसाइड हो गया टूल्स जेन कूपन कोड। अभी दोस्तों आपका कीवर्ड फाइनल हो चुका है, अब आपको बनाना है अपना ब्लॉग। और आप तो कोडिंग नहीं कर पाओगे, आपको वर्डप्रेस पे ब्लॉग सेटअप करना है। वर्डप्रेस पे ब्लॉग सेटअप करने के लिए हमें चाहिए डोमेन एंड होस्टिंग।
और देखो भाई, देखो मैं यहाँ पे नहीं कहूँगा कि आप बहुत दस हज़ार पंद्रह हज़ार इन्वेस्ट करो, आप दो तीन हज़ार इन्वेस्ट करो, क्योंकि भाई एक Mini Blog सेटअप करना है। और कैसे इन्वेस्ट करोगे, कहाँ से होस्टिंग लोगे, मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ, ठीक है। डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया गया है, वहाँ पे ओपन करिए, आपको Free Domain भी मिल जाएगा। तो सिंपल दोस्तों, Sitecountry पे आप आ जाओगे, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करने के बाद, और देखो ये डिस्क्रिप्शन पे जो लिंक है उस पर क्लिक करके अगर आप आते हो तो आपको प्रीमियम गिफ्ट फ्री में मिलेगा, जैसे कि रैंक मैथ प्रो एंड उसके साथ एक थीम जो कि आपका वेबसाइट को और ऑप्टिमाइज बनाएगा और आपको रैंकिंग में हेल्प करेगा। तो सिंपल दोस्तों देखो, जब आप यहाँ पे आ जाते हो, अभी यहाँ पे रिपब्लिक सेल चल रहा है और हो सकता है आप ये वीडियो बहुत पुराने टाइम में देखोगे तो ये सेल चला जा चुका होगा, कोई और सेल चल रहा होगा, लेकिन जो कूपन कोड मैं दूंगा आपको हमेशा मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पे मिलने वाला है। तो सिंपल दोस्तों, आप अगर यहाँ पे देखोगे आपको मिलेगा premium cloud, elite cloud, cloud VPS, resale cloud and dedicated and basic hosting. आपको Premium Cloud पे चले जाना है। Premium Cloud के अंदर आपको मिलेगा यहाँ पे तीन प्लान, और हमें ज़्यादा पैसा कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना है Mini Blog के लिए, क्योंकि भाई हमें यहाँ पे जाना है लाइट पैकेज पे। टर्बो एंड प्रो को देखना ही नहीं है Mini Blog के लिए। और ये जो पैकेज हम लेंगे इस पे सिर्फ एक नहीं बहुत सारे Mini Blog बन सकता है। सो आप बेझिझक यहाँ पे देखो अप टू हंड्रेड वेबसाइट यहाँ पे लिखा गया है, आप Mini Blog आसानी से बना सकते हो। टू जी बी रैम है, टू सी पी यू कोर है, वन मिलियन आई नोड है, काफ़ी स्पेस है, काफ़ी फाइल्स आप स्टोर कर सकते हो। और मेन चीज़ भाई यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा डोमेन खरीदना नहीं पड़ेगा, जो कि बिल्कुल फ्री में। इजी कंट्रोल पैनल है, बैकअप यहाँ पे अवेलेबल है, टेन फ्री माइग्रेशन और बहुत सारा चीज़ अवेलेबल है जो कि आप खुद देख सकते हो। मैं इसके बारे में क्या ही बताऊंगा, लेकिन बस इतना ही बताता हूँ, ये पैकेज सुइटेबल है। और सिंपली भी बाय नाउ पे क्लिक करना, आपको फ्री में डोमेन भी चाहिए। कैसे मिलेगा मैं आपको वो बता देता हूँ। सिंपल मैं बाय नाउ बटन पे क्लिक किया। अब हम क्या करेंगे, अब हमें आगे फॉरवर्ड करेगा। देखो यहाँ पे हमें डोमेन लेना है, डोमेन लेना ही भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। डोमेन के लिए जब आप जाते हो, देखो हमने यहाँ पे कीवर्ड पिक किया टूल्स जेन कूपन कोड। अभी अगर आप टूल्स जेन कूपन कोड लोगे, मे बी फ्यूचर में कंपनी आपको इस पे क्लेम कर सकता है, क्योंकि आप उसका नाम सीधे सीधे यूज कर रहे हो। सो आप इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर देना, ठीक है। टूल्स जेन जेड ई है तो आप जेड ए जेड मतलब कुछ भी कर दो, लेकिन एग्जैक्ट मैच मत रखो, ठीक है। जैसे कि मान लो यहाँ पे टूल्स जेन कूपन है, ठीक है, तो आप यहाँ पे क्या करना, कूपन टूल्स जेन ऐसे कर, देखो अगर आप ऐसे करोगे तो क्या होगा, देखो जो गूगल जो कीवर्ड सर्च करता है, गूगल क्या करता है, वो कैरेक्टर को मैच कराता है। टूल्स जेन है तो वो जेड ई एन को मैच कराएगा, लेकिन यहाँ पे डबल है तो ये पॉसिबल है कि ये आ जाए डबल ई एन, या फिर हाँ बीच में अलग रखना चाहिए, क्योंकि अगर आप कहोगे Z E N then double N कर दूंगा तो टूल्स जेन तो कंप्लीट है ना, तो फिर भी बेहतर होगा बीच में कोई कैरेक्टर डबल कर दो। जब कैरेक्टर मैच करेगा गूगल तो इसको समझ में आएगा हाँ यहाँ पे भी टूल्स जेन है लेकिन एक एक्स्ट्रा ई है, तो चांस बनता है ज़्यादा रैंकिंग का। सो, आप ऐसे कर सकते हो। देखो भाई यहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेगा, सिंपल यहाँ पे रजिस्टर बटन पे क्लिक करना और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अभी कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना और यहाँ पे देखो प्रोमो कोड जो भी है आप इसको हटा दो। हटाने के बाद सिंपल यहाँ पे डाल दो Soumya Help, ठीक है। आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा भाई, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको इस कोड से मिल जाएगा, जो कि आपने ऑलरेडी देखा था, जो कोड एडेड था उससे भी ज़्यादा डिस्काउंट यहाँ पे मिल गया। लेकिन देखो ये मैक्सिमम डिस्काउंट अभी मिल रहा है, लेकिन कब तक मिलेगा कोई गारंटी नहीं है, तो आप जितना जल्दी हो सके क्लेम कर लो। और मैं भी ये वीडियो पब्लिश होते होते भी ये एक्सपायर हो सकता है, क्योंकि ये पहले का मतलब पहले थोड़ा ज़्यादा डिस्काउंट चल रहा था, वही अभी चल रहा है। आपको, आपको बहुत अच्छा मौका मिल रहा है, आप ले सकते हो। सिंपली कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपको अगेन यहाँ पे कुछ नहीं करना है, कंटिन्यू पे जाना है और अगेन आपको यहाँ पे क्या करना है, देखो यहाँ पे सर्वर लोकेशन, आप जो भी कंट्री को टारगेट कर रहे हो उसको सिलेक्ट करो, कंटिन्यू बटन पे प्रेस करो। अब देखो सब टोटल इतना इतना है, जीएसटी के साथ कितना बनेगा आपको दिखा देता हूँ। भाई जीएसटी के साथ अभी आपको पे करना है छब्बीस सौ, मतलब मैक्सिमम थ्री थाउजेंड के अंदर आपको होस्टिंग मिल जाएगा, डोमेन मिल जाएगा फ्री में। और आप जो अगला Mini Blog सेटअप करोगे, सिर्फ डोमेन लेना या फिर Free Domain चाहते हो, सिर्फ डोमेन लेके आप अपना काम कर सकते हो, क्योंकि इसमें आप सौ वेबसाइट तक बना सकते हो बहुत आसानी से, ठीक है। तो अभी सिंपली आपको स्क्रॉल करना है और पे करना है, और पे करने के बाद आपको क्या करना है, जो आपको मैंने बोला था भाई फ्री गिफ्ट मिलेगा, कैसे मिलेगा, सिंपली आप लोग क्या करो, अपना इनवॉइस मेरे को Instagram, इनवॉइस मतलब इनवॉइस का स्क्रीनशॉट मेरे को Instagram पे सेंड करो। प्राइमरी क्राइटेरिया आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पे क्लिक करके परचेस करना है, देन आपका इनवॉइस का स्क्रीनशॉट मेरे को इंस्टा पे सेंड करना है, आपको within twenty four to forty eight hour premium gift provide कर दिया जाएगा। सो, तो अब आपको समझ में आ गया कि भाई डोमेन होस्टिंग आपको कैसे और कहाँ से लेना है, तो क्लियर है। अब बारी है भाई, हमने सिलेक्ट कर लिया, डोमेन होस्टिंग का काम हो गया, यूनिक ब्लॉग सेटअप। ये यूनिक ब्लॉग सेटअप करेंगे कैसे, अब मैं आपको बताता हूँ, प्रैक्टिकली लाइव करके दिखाता हूँ, ठीक है। देन उसके बाद हमारे पास होगा भाई कंटेंट कैसे बनाएंगे, क्या क्या टॉपिक्स रखेंगे। देन हमें हमें यहाँ पे समझना होगा कि भाई ट्रैफिक कैसे लाना है। देन हमें यहाँ पे समझना होगा मोनेटाइज कैसे करना है। तो सबसे पहले ब्लॉग को सेटअप कर लेते हैं, देन ये तीन पॉइंट्स को भी डिस्कस कर ही लेंगे। अभी दोस्तों हम लोग वर्डप्रेस को सेटअप करते हैं सही से। तो सबसे पहले देखो वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के लिए आपको अपने जो सी पैनल पे आ जाना है, वहाँ पे सॉफ्टक्लोज पे जाके वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना है। तो सिंपली देखो वर्डप्रेस इंस्टॉल का प्रोसेस कैसे करना है, देखो आप सबको पता होगा, बहुत सारे लोगों को पता होगा भाई वर्डप्रेस कंट्रोल पैनल के अंदर कैसे वर्डप्रेस इंस्टॉल करने का ऑप्शन आता है, बहुत सारे लोगों को पता होगा। लेकिन स्टिल अगर आपको नहीं आता वर्डप्रेस के बारे में, कहाँ पे कंट्रोल पैनल कैसे ढूंढे, क्या करे, तो यहाँ पे मैं आपका एक वीडियो सजेस्ट करूँगा वर्डप्रेस, ठीक है। तो आप वो देख लेना, आपको पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा भाई वर्डप्रेस पे कैसे आप सब कुछ मैनेज करोगे, सब कुछ हैंडल करोगे। देखो ये वाला वीडियो, ठीक है, इसको आप लोग देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा वर्डप्रेस वेबसाइट कैसे बनाना है, ए टू जेड सब कुछ, ठीक है। और उसके बाद ये वाला वीडियो भी आप देख सकते हो, how to make professional WordPress blog, इसको भी आप देख के कर सकते हो। तो ये दोनों वीडियो चेकआउट कर लेना, तो आपका बात बन जाएगा, आप समझ जाओगे, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं हमारे वीडियो की तरफ। जैसे कि अभी हम वर्डप्रेस सेटअप करेंगे, तो मैं जितना हो सके छोटा करने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, खींच सकता हूँ तो वीडियो को बहुत ज़्यादा, लेकिन हमें मेन पॉइंट्स पे फोकस करना है। सो अभी हम देखो, हम लोग आ चुके हैं सॉफ्टक्लोज के अंदर, वर्डप्रेस इंस्टॉल का प्रोसेस हम शुरू कर चुके हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे एच टी टी पी एस के साथ रखना है या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू भी रखना है। नहीं, मेरे को डब्ल्यू डब्ल्यू इतना जमता नहीं है, मैं सिर्फ एच टी टी पी एस ही रखता हूँ। और देन अपना डोमेन सेलेक्ट करना है, जो कि मैंने ऑलरेडी सेलेक्ट कर रखा है, tools gen code dot X Y Z, ठीक है। मैंने कूपन को हटा दिया, जस्ट कोड रखा, और मैंने यहाँ पे टूल्स जेन ही रख दिया, क्योंकि ऑलरेडी मैं उनको प्रमोट कर रहा हूँ और मेरे को शायद वो लोग कभी मतलब डी एम सी नहीं देंगे, और इसीलिए मैंने डायरेक्ट ऐसा ले लिया। और आप ये भी कर सकते हो, डायरेक्ट कंपनी से बात कर सकते हो, जो भी प्रोडक्ट आप प्रमोट करोगे उसके साथ बात कर सकते हो कि अगर मैं लेता हूँ, क्या आप लोग मेरे को इसमें डी एम सी वगैरह दोगे। अगर वो आपको ग्रीन फ्लैग देते हैं तो आप ले सकते हो एग्जैक्ट मैच डोमेन। लेकिन अगर आप बात नहीं कर रहे हो, अगर आपका उतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि हाँ कभी भी दे सकते हैं डीएमसी, तो थोड़ा चेंज कर देना अच्छा रहेगा। लेकिन मेरे को नहीं लगता मेरे को कभी डीएमसी आएगा, सो मैं इसको ले लेता हूँ। देन अभी देखो आपको यहाँ पे अपना ब्लॉग नाम रखना है। दोस्तों मैंने अपना ब्लॉग का नाम यहाँ पे रखा tools and coupon code, same यहाँ पे भी रख सकता हूँ टूल्स एंड कूपन कोड, और कीवर्ड्स को यहाँ पे डाल देंगे tools and review, tools gen review, ठीक है, टूल्स जेन प्रोमो कोड, ऐसे आप रख सकते हो, टूल्स जेन प्रोमो कोड्स, ठीक है, ऐसे मैंने रख दिया। तो आप भी ऐसे रख सकते हो, जो भी मतलब कि मैंने टूल्स जेन रखा, आप जो प्लेटफॉर्म यूज़ करोगे उसके अकॉर्डिंग डिस्क्रिप्शन, मतलब कि ये साइट में क्या चीज़ प्रोवाइड किया जाएगा वो आप एक्सप्लेन कर सकते हो। In this blog we are sharing tools gen coupon code, tools gen promo codes, इस तरह से आप लिख सकते हो, ठीक है। और मैंने टूल्स एंड रिव्यू भी डाल दिया इसीलिए क्योंकि मैं यहाँ पे थोड़ा रिव्यू कंटेंट भी डालूंगा, ठीक है। अब आपको यूज़र नेम डालना है, पासवर्ड देना है और अपना ईमेल देना है। और ये जो चीज़ आप दोगे यूज़र नेम, पासवर्ड, ईमेल, आपको इसको सेव करके रखना है क्योंकि इसी के थ्रू ही आप लॉगिन करोगे। सो मेक श्योर इसको अच्छे से ऑप्टिमाइज वे में जो आप याद रख पाओ और एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाओ ताकि कभी आपका कोई ईजिली एक्सेस ना कर जाए, आपका साइट हैक ना कर दे, ठीक है। इसीलिए अच्छे से यूज़र नेम एंड पासवर्ड को सेट करो और ईमेल अपना डालो।
अब आपको सिंपली इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर देना है। अभी आपका वर्डप्रेस इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। आप थोड़ा देखो यहाँ पे प्रोसेस शुरू होगा, मतलब मैक्सिमम वन मिनट लग सकता है या फिर उससे भी कम, ठीक है। अगर आप अभी अभी अकाउंट परचेस किए हो, मतलब अभी अभी डोमेन होस्टिंग परचेस करके कनेक्ट करके ये सब करोगे तो मे बी ये लोड होने में थोड़ा टाइम लग सकता है। अगर आप रिसेंटली परचेस किए हो तो दो चार घंटे छोड़ देना वर्डप्रेस इंस्टॉल करके, क्योंकि प्रोपागेशन में थोड़ा टाइम लगेगा। Even twenty four to forty hour भी कभी कभी लग जाता है, लेकिन कभी कभी बहुत क्विक भी हो जाता है। तो आप एक बार करके देखते रहना कि कब तक वो रिजॉल्व हुआ कि नहीं, ठीक है। अब देखो मैं इसके पे क्लिक करूँगा, देखो हमारा जो लॉगिन यूआरएल है, हमारा साइट डोमेन नेम के बाद डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन, इसको लगा के हम लोग क्या करेंगे, लॉगिन करेंगे वर्डप्रेस में। बहुत सारे लोग बहुत कुछ मेथड यूज़ करते हैं। अभी देखो यहाँ पे क्या बता रहा है भाई, प्राइवेसी एरर, मतलब कि H T T P S available नहीं है बोल रखी, मतलब एस एस एल सर्टिफिकेट अभी तक जनरेट नहीं हुआ है। वो हम कर लेंगे क्योंकि अभी थोड़े टाइम के बाद ये अपने आप भी जनरेट हो जाएगा एस एस एल, ठीक है। अभी देखो कुछ इस तरह से आपको दिख रहा है हमारा वर्डप्रेस ब्लॉग, ठीक है। अब देखो आपको इंटरफेस के बारे में अगर पता नहीं है, अगेन भाई मैं कहूँगा यहाँ पे जाके वो वर्डप्रेस का गाइड देख लो, समझ लो, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि भाई इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में वो नहीं समझा पाऊंगा कि भाई ये चीज़ ऐसा काम करता है, ऐसा काम करता है, क्योंकि ये वर्डप्रेस गाइड नहीं है भाई। वर्डप्रेस गाइड ऑलरेडी मैंने आपको रेफर कर दिया है, वो वीडियो आप अच्छे से देख लेना। अब देखो अभी हमने क्या किया, अभी हम आ चुके हैं अपने डैशबोर्ड के अंदर। इसमें हम यूज़ करेंगे GeneratePress theme and GeneratePress theme को छोड़ के बाकी जो प्लगइन्स हमें चाहिए अभी मैंने स्क्रीन पे दे दिया है। अभी आप स्क्रीन को थोड़ा पॉज कर लो वीडियो को, और जो जो प्लगइन मैंने कहा है इन सबको सर्च करके डाउनलोड कर लो, मतलब कि इंस्टॉल कर लो। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना है। अगर आपको न्यू प्लगइन ऐड करना है, सिंपली ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करो, देन एक एक करके आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा भाई जेट पैक। जैसे कि मैं यहाँ पे जेट पैक को इंस्टॉल किया, ठीक है, इंस्टॉल नाउ बटन पे क्लिक करोगे तो इंस्टॉल प्रोसेस शुरू हो जाएगा और उसके बाद एक्टिव करने को कहेगा। ऐसे करके जितने सारे प्लगइन्स मैंने दे रखा है सबको इंस्टॉल कर लो एंड एक्टिव भी कर लो। दोस्तों यहाँ पे मैंने यूज़ किया है रैंक मैथ प्रो, जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं इस प्लगइन को भी एक्टिव कर रहा हूँ, लेकिन आप लोगों के पास तो नहीं होगा। ऑलरेडी मैंने बता दिया है भाई, जो यहाँ से होस्टिंग लेंगे Sitecountry से और डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पे उनको rank math pro and GeneratePress का प्रीमियम भी मिल जाएगा, ठीक है। और हम लोग यहाँ पे वो दोनों यूज़ कर रहे हैं ताकि वेबसाइट को थोड़ा अच्छे से ऑप्टिमाइज़ कर पाएँ, ठीक है। तो मेक श्योर यहाँ पे मैं एक्टिव कर रहा हूँ अभी प्लगइन्स को, सारे प्लगइन्स को भी आप भी एक्टिव कर लीजिए जो जो मैंने शो कराया, ठीक है। देन अभी हम मूव फॉरवर्ड होते हैं, आगे का प्रोसेस करते हैं। अभी दोस्तों हमारा जो साइट है डेवलप हो चुका है आधा से ज़्यादा। अब हमें क्या करना है, प्रॉपरली उसका आउटर फेस बनाना है कि वो ऑडियंस को कैसे दिखेगा, सर्च इंजन को कैसे दिखेगा, वो इंटरफेस हमें बनाना है। तो यहाँ पे मैं आपको एग्जाम्पल के देके समझाऊंगा। तो सबसे पहले जस्ट एक वेबसाइट दिखाता हूँ। ये रहा एक वेबसाइट नॉइज एपी के डाउनलोड के ऊपर मेरा ब्लॉग था ये आप सबको पता है, बहुत सारे लोग इसको देखे हैं, समझे हैं, इसके फॉलो करके बहुत सारे मतलब की वेबसाइट भी बनाया गया है, क्योंकि ये यूनिक डिज़ाइन था और इस पर adsense भी अप्रूव था, कमाई भी हो रहा था, ट्रैफिक भी अभी भी आ रहा है। लेकिन अभी आप कहोगे कितना हो रहा है भाई, अभी ज़ीरो क्यों हो रहा है? क्योंकि मेरे कुछ इतने प्यारे भाई मेरे को इतना सपोर्ट करते हैं, दबा के क्लिक किए, इसको मैं ज़्यादा देखता नहीं था, इसलिए बहुत बार एड लिमिट आ गया और एक बार थर्टी डेज़ के लिए मतलब कि डिसेबल हुआ थर्टी डेज़ के लिए और उसके बाद पूरा डिसेबल हो गया। और ये वीडियो मैंने बनाया था करीबन सात महीने पहले और सात महीने के अंदर मेरा एक adsense अकाउंट उठा दिया भाई ने। कोई भी भाई हो, thank you, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन भाई अपने लिए टाइम लगाओ, बेहतर आपको रिजल्ट मिलेगा। खुद को डेवलप करो, खुद का डेवलप करो, अच्छा रहेगा, दूसरों का नुकसान ना करो। छोड़ो, यहाँ पे आप समझो कि भाई नॉइज़ आप डाउनलोड का जो मतलब कि मेरा जो सिस्टम था कि इस पे हम लोग एक होम पेज बनाएंगे, सेम हम लोग फॉलो करेंगे टूल्स जेन कूपन कोड के लिए। हम एक होम पेज बनाएंगे जहाँ पे टूल्स जेन कूपन कोड के बारे में लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है, उसका कूपन कोड भी देंगे, उसका प्रोज एंड कॉन्स भी लिखेंगे और उसके बारे में भी, उसका रिव्यू भी थोड़ा डालेंगे और उसके बारे में लिखेंगे कि क्या क्या टूल्स प्रोवाइड करता है, क्या है, कैसे है, सब कुछ मेंशन करेंगे। दो तीन बार कूपन कोड भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि हमारा ऑलरेडी जो पोस्ट है वैसे वैसे ही, ठीक है। इसको बना के हम लोग क्या करेंगे, आज ये होम पेज लॉन्च करेंगे, ठीक है, होम पेज। लेकिन हमारा एक ही होम पेज पे काम नहीं होगा, क्योंकि अगर हम सिर्फ कूपन कोड को प्रमोट करेंगे तो मे भी ये रैंक नहीं करेगा। सो बेहतर यही होगा हम लोग थोड़ा सा कंटेंट ऐड ऑन करेंगे। कैसे ऐड ऑन करेंगे, हम लोग बनाएंगे ब्लॉग सेक्शन। जैसे कि आपने देखा यहाँ पे home, contact us, DMCA policy, ठीक है। हम लोग टॉप पे रखेंगे होम, ब्लॉग से ब्लॉग रखेंगे, ब्लॉग्स मतलब कि ब्लॉग सेक्शन, then रखेंगे कॉन्टैक्ट अस। डीएमसीए पॉलिसी यहाँ पे नहीं चाहिए क्योंकि आ, मैंने ऑलरेडी कहा है भाई इस पे डीएमसीए इतना होगा नहीं। सो डीएमसीए के बदले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, देख लो, about us, contact us, privacy policy, terms and condition, disclaimer, ये पेज बनाएंगे और Affiliate Disclosure वाला पेज भी बना देंगे। वो आपको ऑनलाइन पे उसका जनरेटर के लिए टूल मिल जाएगा, आप कर सकते हो। और ये अबाउट अस पेज वगैरह कैसे बनाओगे उसके लिए भी चीज़ है भाई, सिंपली आप सर्च कर सकते हो अबाउट अस जनरेटर, आपको मिल जाएगा मेरा टूल, या फिर आप आ सकते हो Soumya Help टूल्स पे, यहाँ पे मिलेगा about us, privacy policy, terms and condition, disclaimer. यहाँ पे जाके अपना डेटा डाल के आप लोग पेज जनरेट कर सकते हो और कॉपी करके अपना पेज के अंदर पेस्ट कर दोगे, पब्लिश कर दोगे तो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा, सारे टूल्स हम लोग यहाँ से बना सकते हैं। खास आप लोगों के लिए फ्री में ये सब अवेलेबल है, आप यूज़ कर सकते हो। और सबसे काम का चीज़ है इमेज टू वेब पी। भाई देखो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, हेवी इमेज को डालते हैं और प्लगइन लगाते हैं। प्लगइन प्लगइन उनका इमेज को ऑप्टिमाइज करेगा, वो एक सर्वर में प्रोसेस होगा और प्रेशर पड़ेगा सर्वर में, इसलिए अच्छा है सबसे पहले आप वेब पी इमेज ही यूज़ करो ताकि सर्वर में लोड पड़े ही ना, ठीक है।
तो यहाँ पे हमारा काम होता है ख़त्म भाई, पेजेस आपको बना लेना है और देन आप लोग इसको सेटअप करोगे। ये जो इंटरफेस का आइडिया, अगर आप इसको देखोगे ये वाला वीडियो तो आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है प्रॉपरली भाई, दो घंटे का वीडियो समझ पा रहे हो ना। अगर मैं फिर से यहाँ पे इंटरफेस को ही एक्सप्लेन करूँ तो भाई ये भी दो घंटे का वीडियो बन जाएगा, सिर्फ मतलब सिर्फ इतना ही बनेगा। ऑलरेडी पहले से आपने वीडियो देखा है तो तीन चार घंटे का वीडियो बन जाएगा भाई। सो इसीलिए भाई मैं कस्टमाइजेशन के ऊपर तो वीडियो नहीं बना रहा हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हो मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊं प्रैक्टिकली कि कैसे टूल्स जेन कूपन कोड के ऊपर ये करना है वो करना है, कैसे सब कुछ सेटअप करना है, तो काइंडली कमेंट करिए। अगर आप लोग बोलोगे तो डेफिनेटली मैं क्रिएट करूंगा Mini Blog के लिए एक customization, mini blog customization guide बनाऊंगा, उस पर हम लोग कस्टमाइज करके दिखाएंगे। क्योंकि भाई अगर मैं अभी देखो वही बात है भाई, यहाँ पे दो घंटा लग गया एक मतलब एक कंप्लीट वेबसाइट सेटअप करने के लिए, वही चीज़ मैं इस वीडियो में नहीं कर पाऊंगा। सो ये वाला वीडियो देख के आप रेफरेंस ले सकते हो और मेरा जो पोस्ट है आप इसको रीड कर सकते हो, टूल्स एंड कूपन कोड मैंने कैसे क्या क्या कर रखा है। और उसके अलावा यहाँ पे देखो हम लोग क्या यूज़ करेंगे, ये इंटरफेस यूज़ करेंगे, उसके साथ हम लोग यहाँ पे उसका प्रोज एंड कॉन्स मेंशन करेंगे, उसका कूपन कोड बनाएंगे। अब कहो कि भाई कूपन कोड जो ब्लॉग है उसको कैसे क्रिएट करते हैं, भाई उसके लिए ना ये वाला ये वाला वीडियो है अफिलिएट बूस्टर। ये जो प्लगइन आप डालोगे उसका ए टू जेड मैंने बता रखा है कैसे और क्या-क्या आप इस्तेमाल कर सकते हो। सो इसको देखना आपको समझ में आ जाएगा अफिलिएट बूस्टर के अंदर कैसे हम लोग ये वाला सेक्शन, ये कूपन कोड वाला सेक्शन कैसे बनाते हैं, प्रॉपरली आप इसको देखना समझ जाओगे। लेकिन भाई मेरे पास अभी थोड़ा टाइम कम है इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ, लेकिन अगर आप चाहते हो customization, mini blog customization setup या फिर Mini Blog फुल सेटअप, इस तरह से आपको गाइड चाहिए जिसमें मैं प्रैक्टिकली करके दिखाऊं, होम पेज बनाऊं, उसका कंटेंट पेज बनाऊं, सब कुछ, देन कमेंट करना, ठीक है। सो मैंने आपको अभी बता दिया भाई ये सारे प्लगइन्स चाहिए, इस तरह से हमें इंटरफेस बनाना है, प्राइमरी इंटरफेस हमें इस तरह से, प्राइमरी इंटरफेस हमें मेन पेज बनाना है, देन यहाँ पे ब्लॉक्स रखना है और ब्लॉक्स के अंदर क्या-क्या डालना है। देखो दोस्तों मेरा कंसेप्ट था हम लोग यहाँ पे वर्डप्रेस यूज़ करेंगे ब्लॉग सेटअप करने के लिए। उसके बाद हम चलेंगे कहाँ पे भाई, कंटेंट, क्या कंटेंट रहेगा भाई, उसके लिए हमें चलना पड़ेगा भाई Semrush टूल के अंदर। यहाँ पे आपको आइडिया मिलेगा कि भाई आप लोग actually tools and coupon code के साथ क्या आ, मतलब कि Keywords को कवर करोगे। टूल्स एंड कूपन कोड, इसको अभी क्या करेंगे, Keywords पे डाल देंगे। तो सबसे पहले हम टूल्स एंड कूपन कोड नहीं डालेंगे, सिर्फ टूल्स जेन ही डालेंगे। टूल्स जेन डालेंगे और ये लोकेशन है इंडिया, यहाँ पे हम आइडिया लेंगे, ठीक है, तब हम कंटेंट लिखेंगे। हमें तो ज़्यादा कुछ कीवर्ड्स खास मिला नहीं, सो सिंपली हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, टूल्स जेन कूपन कोड, यहाँ पे हम हटाएंगे टूल्स जेन सबसे पहले डालते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम मैनुअली देखते हैं गूगल पे क्या सर्च हो रहा है। जैसे कि आप अगर आप टूल्स जेन डालोगे तो देखो क्या सर्च होता है। देखो tools gen login, tools gen free download, tools gen Chrome extension, tools gen alternative, tools gen review, tools gen coupon code. देखो ये चारों चीज़, पांचों चीज़ हमारे सामने है जो कि सर्च होता है। तो सबसे पहले आप ये तीन चार चीज़ों को कवर कर सकते हो। टूल्स जेन लॉगिन, ये इंफॉर्मेशन देखो यहाँ पे जितने हैं ना, tools gen login, tools gen free download, tools gen download, free download download एक ही जगह पे जाएगा, okay. Tools gen Chrome extension, tools gen app, tools gen alternative, tools gen coupon code और टूल्स जेन रिव्यू, ये पांच छः आर्टिकल बनेंगे सेपरेटली। टूल्स जेन लॉगिन, इस पे क्या लिखोगे भाई, एक यूजर कैसे टूल्स जेन पे लॉगिन करेगा, स्टेप बाय स्टेप मेंशन करोगे। उसके साथ टूल्स जेन पे क्या क्या टूल्स अवेलेबल है उसको बताओगे। इस तरह से पाँच छः आर्टिकल होगा जो कि ब्लॉग सेक्शन पे रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप होम पेज पे रखोगे tools gen coupon code, tools gen promo code, ये कंटेंट, तब आप देखना आपको रिजल्ट मिलेगा। और अब भी मैं भी ये मैं आपको आइडिया दिया, देखो अगर आपको Semrush पे डेटा मिल जाता कि कौन सा कौन सा कीवर्ड सर्च हो रहा है तो अब आप लोग देख लेते, लेकिन जैसे कि आपको मैंने दिखाया ये सारा कीवर्ड्स पे आपको फोकस करना है। अब और एक चीज़ देखो, यहाँ पे स्पेस देके देखो क्या आ रहा है। मोस्टली देखो यहाँ पे tools and review, tools and alternative, tools and coupon code, ये तीन चार चीज़ मोस्टली आपको टारगेट करना है, ठीक है। ऐसे अगर आप टारगेट करोगे तो आप इजीली इस कीवर्ड पे रैंक कर जाओगे Mini Blog के थ्रू, ठीक है। सो हमारा यहाँ पे आइडिया मिल गया कि कंटेंट क्या बनाना है, किस हिसाब से कंटेंट क्रिएट करना है। आर्टिकल, अब कहोगे भाई आपने ये तो नहीं बताया आर्टिकल लिखना कैसे, भाई आर्टिकल राइटिंग का ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे कंटेंट, कंटेंट राइटिंग का ऑलरेडी आपको वीडियो मिल जाएगा। भाई सारे टॉपिक पे ऑलमोस्ट वीडियो बन चुका है, मतलब कि भाई आ, दो तीन साल हो चुका है वीडियो बनाते बनाते, और यहाँ पे 400 प्लस वीडियो अब भी दिख रहा है, लेकिन मैंने जो आउटडेटेड वीडियो 200 वीडियो डिलीट कर दिया है, नहीं तो 600 तक वीडियो हो जाता अब तक। भाई मैंने हर एक टॉपिक पे वीडियो कवर कर रखा है, आप बस देखो कंटेंट राइटिंग इसको समझ के कंटेंट लिखना तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपको करना है, समझ पा रहे हो, आपका कंटेंट आपको इस तरह से बना लेना है। अब भाई ट्रैफिक कहाँ से आएगा, ट्रैफिक ये आप समझ लो। ट्रैफिक के लिए आप लोग कहाँ से कैसे क्या करोगे, सिंपली यहाँ पे 11 पॉइंट्स मैंने टिक किया है। सबसे पहले पेड एड्स, देखो भाई पेड एड्स तब सही है अगर ये टूल का डिमांड बहुत ज़्यादा है और इसका कंपटीटर नहीं है, तब पेड एड्स सही है कि भाई पैसा लगाएंगे, एडवर्टाइज करेंगे और यहाँ से आ, निकाल लेंगे। पेड एड्स के लिए क्या यूज़ कर सकते हो भाई, गूगल सर्च ऐड जो कि थोड़ा महंगा आएगा, यूट्यूब एड्स सबसे बेस्ट ही रहेगा। छोटा सा वीडियो बनाओ, क्योंकि अगर आप देखोगे कि आ, इस टूल का डिमांड है तो ये क्या करना, छोटा सा वीडियो बनाना, उसको एडवर्टाइज करा देना, तो आपका सेल निकल जाएगा। Facebook इंस्टा इतना काम का नहीं है, Facebook ट्रैफिक के लिए सही है, इंस्टा कोर्स वगैरह के लिए चलेगा Facebook इंस्टा, लेकिन जब डायरेक्ट सेल, प्रोडक्ट सेल का बात आता है जिसका वैल्यू यूट्यूब पे ज़्यादा है, तो यूट्यूब एड्स ही बेहतर होगा। ये छोड़ो पेड एड्स की बात। अब उसके बाद भाई सोशल ट्रैफिक, सोशल ट्रैफिक भी आपके सामने तीन पॉइंट्स है भाई, YouTube shorts, Insta reel, Facebook reels. भाई मैं इसके लिए प्रेफर करूंगा यूट्यूब शॉर्ट्स और यूट्यूब वीडियोस, ठीक है, तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिल सकता है। और उससे बेस्ट है भाई ऑर्गेनिक सर्च इंजन, जो कि भाई कुछ खर्चा नहीं, कुछ काम नहीं, बस एक बार वेबसाइट को सेटअप किया, आपका ट्रैफिक का सारा झंझट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो भाई मोनेटाइज कैसे कराना है, साइट को मोनेटाइज कराना भी इंपॉर्टेंट है भाई। हमने सिर्फ ब्लॉग बना दिया यही काफ़ी नहीं है, हमें उसको मोनेटाइज कराना पड़ेगा। कैसे कराएंगे, सिंपल यहाँ पे देखो अफिलिएट एंड रेफरल। तो ये देखो, ये कहा जाए तो दोनों सेम ही चीज़ है, अफिलिएट भी है रेफरल भी है, दोनों सेम ही चीज़ है। मैंने अलग अलग क्यों रखा, क्योंकि देखो कुछ जगह पे रेफरल का कंसेप्ट चलता है, ब्रांच सिस्टम चलता है कुछ प्रोडक्ट पे, और कुछ प्रोडक्ट पे सिर्फ अफिलिएट कमीशन होता है। मोस्टली आप अफिलिएट पे ही जाओगे और ये चीज़ बहुत कम मिलता है, लेकिन जब भी एक अच्छा सा मिल जाएगा ना तो बहुत बड़ा अमाउंट कमा सकते हो, ठीक है। तो ये भी कर सकते हो, लेकिन adsense के बारे में यहाँ पे सोचना ही नहीं, क्योंकि बहुत कम विजिटर आएंगे, मतलब दस बीस विजिटर आएंगे, उससे कुछ बेनिफिट होगा नहीं। उससे अच्छा है कि भाई हमें रेवेन्यू यहाँ से बन जाए एफिलिएट मार्केटिंग से, भले ही दस बीस विजिटर आए, एक दो सेल हो जाएगा, प्रॉफिट बन जाएगा। और adsense डालेंगे तो वो यूज़र में भी कहीं और स्विच हो सकता है, हमारा सेल जाएगा, घटेगा। मेक श्योर आप अफिलिएट मार्केटिंग ही करो, ठीक है। तो इस तरह से आप मोनेटाइज भी करा सकते हैं अपने Mini Blog को। और जो यहाँ पे हमारा सवाल था भाई, Mini Blog से कितना कमा सकते हैं, एक छोटा सा Mini Blog अगर आप सेटअप करोगे तो मिनिमम अमाउंट कितना बना सकते हो। मिनिमम अमाउंट देखो, अगर मैं कहूँगा ज़्यादा, आप इससे ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते हो। एक छोटा सा ब्लॉग से मतलब कि ईयरली आप समझो, ईयरली पचास हज़ार, एक लाख, एक छोटा सा ब्लॉग से। अगर उस ब्लॉग प्रोडक्ट पे ज़्यादा डिमांड नहीं है तब पचास हज़ार से एक लाख, अगर ज़्यादा डिमांड है Monthly आप पचास हज़ार से एक लाख भी कमा सकते हो, ये कोई बड़ी बात नहीं है। और अगेन दोस्तों Mini Blog है, मैक्सिमम टेन पोस्ट है, आप थोड़ी ना एक ब्लॉग बनाओगे, पाँच दस ब्लॉग तो ऐसे ही बना सकते हो, समझ पा रहे हो ना। तो ये कंसेप्ट को यूज़ करो, एक Mini Blog सेटअप करो। अगेन दोस्तों अगर आपको कंप्लीट गाइड चाहिए सेटअप का तो कमेंट करना, मैं वीडियो लेके आऊँगा।
ऐसे बना के दिखाऊंगा आपको। जो इंटरफेस हमने यहाँ पे बनाया था ए टू जेड, इस तरह से मैं आपको सेटअप करके दिखाऊंगा, ताकि आप आज इट इज़ उसको फॉलो करो, सेम टाइम में कुछ यूनिक बना लो सेम टाइप पे। लेकिन अगर आप लोगों का यहाँ पे रिक्वेस्ट रहा, इंटरेस्ट रहा, देन मैं करूँगा, ठीक है, क्योंकि भाई इस पर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। सो होपफुली आप लोगों को Mini Blog का कंसेप्ट समझ में आ गया, कैसे करना है काम, क्या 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 यूज़ करना है, कैसे अपना ब्लॉग को प्रॉपरली ऑप्टिमाइज करना है, कैसे ट्रैफिक लाना है, कैसे मोनेटाइज करना है, कैसे कीवर्ड रिसर्च करना है, सब बता दिया। अब भाई बारी है आप लोग करो। एक छोटा सा ब्लॉग ही सेटअप करना है, बहुत बड़ा कुछ नहीं करना है, इसके लिए बहुत टाइम भी वेस्ट नहीं करना है, सबसे बेस्ट चीज़ यही है। तो दोस्तों आज का वीडियो सही तक था, कुछ डाउट है तो कमेंट करके पूछना, और मिलते हैं अगले वीडियो में। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलता रहे। और अगर वीडियो में कुछ भी गलत लगा तो कमेंट करना ना भूलना, सही लगा तो सपोर्ट करना भी ना भूलना। जितने शिद्दत से लोग हेट करते हैं, अगर उसी शिद्दत से सब प्यार करने लगे ना, तो दुनिया कहीं से कहीं पहुंच जाएगा, बहुत बदल जाएगा। क्योंकि भाई सामने एग्जाम्पल है, डिसेबल करवा दिया, क्या ही बोलें अब। इसीलिए हर एक यूट्यूबर डरता है अपना ब्लॉग शो कराने के लिए। सो फाइनली मिलते हैं अगले वीडियो में, तो तब तक के लिए धन्यवाद। Let's grow together.